जी हाँ, ये बर्ट्रेंड आर्थर विलियम रसेल हैं, जिनका जन्म 1872 एवं मृत्यु 1970 में हुई। ब्रिटिश फिलोसफर, Writer- और हिस्टोरियन, जिन्हें लिटरेचर का नोबेल प्राइज 1950 ईस्वी में मिला। अपनी मानवीय सोच के लिए ये पूरी दुनिया में विख्यात हैं। आज हम लोग उनके द्वारा लिखा गया Ideas That Have Helped Mankind को पढ़ने जा रहे हैं। सर्वप्रथम उन्होंने उन चीज़ों की चर्चा की है जिससे मानवता को एक सहायता मिली और उसी को उन्होंने इसमें बताने का प्रयास किया है। Ideas That Have Helped Mankind has been written by Bertrand Russell. Ideas That Have Helped Mankind ये बर्ट्रेंड रसल द्वारा लिखित है। मैन गैदर्ड एक्सपीरियंस, मनुष्य ने अनुभव इकट्ठा किया। दे बिकेम सिविलाइज्ड, वे सभ्य बने। It took a long time, इसमें एक लंबा समय लगा। In the beginning the thinking man were naked, प्रारंभ में चिंतनशील व्यक्ति नग्न थे। They lived in caves and forest, वे गुफाओं एवं जंगलों में रहते थे। Their number was very less, उनकी संख्या काफी कम थी। They had no safety against cold and animals, उन्हें ठंड या जानवरों से कोई सुरक्षा प्राप्त नहीं थी। So at first they increased population, इसलिए सर्वप्रथम उन्होंने अपनी जनसंख्या को बढ़ाया। They made arrangement for their safety and security, उन्होंने अपनी सुरक्षा के प्रबंध किए। यहाँ रसेल कहते हैं कि सर्वप्रथम उन चीज़ों की चर्चा जरूरी है जिसने प्रारंभ में मानव की मदद की। उन अवस्थाओं की जानकारी जरूरी है जो मानव के विकास में सहायक हुआ। इस संदर्भ में जो पहली बार विचार आया वह संख्या थी। एक समय रहा होगा जब मानव जाति एक बिरले प्रजाति रही होगी। उस समय के लोग जंगल एवं गुफाओं में रहते थे। वे जंगली जीवों से डरा करते थे। इसके अतिरिक्त अन्य बहुत सी कठिनाइयां रही होगी। इसलिए उन दिनों मनुष्य की संख्या निश्चित रूप से बहुत कम रही होगी। परिणाम स्वरूप मानव ने अपना तकनीकी ज्ञान पूरी जनसंख्या बढ़ाने में लगाया है, लेकिन कुछ निश्चित मामले में विकासात्मक दृष्टिकोण से देखा जाए तो हम जानवरों से पीछे रहे हैं। बर्ट्रेंड रसेल कहते हैं कि खुशहाली के संदर्भ में निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कहा जा सकता।
Really man are not happy. वास्तव में लोग खुश नहीं हैं। They have worries. उन्हें चिंताएँ हैं। They foresee their future future danger. वे अपनी आने वाले खतरों को भांप लेते हैं। These make them unhappy. यह उन्हें दुखी बनाता है। First of all man invented language. सर्वप्रथम मनुष्य ने भाषा का आविष्कार किया। They learn how to use fire to cook food. उन्होंने इस बात को सीखा कि आग का प्रयोग भोजन बनाने के लिए कैसे किया जाए। They used fire to scare animals. उन्होंने आग का प्रयोग जानवरों को डराने के लिए किया। It was used to get warmth. इसका प्रयोग गर्मी प्राप्त करने के लिए भी किया। रसेल कहते हैं कि खुशहाली के संदर्भ में निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कहा जा सकता। जाड़े के समय में पक्षी भूख के कारण बहुत अधिक संख्या में मरते हैं, लेकिन गर्मी के समय में वे इस आपदा को भूल जाते हैं। वे इसे कभी याद नहीं करते, लेकिन भूख से मरे प्रत्येक व्यक्ति को लंबे समय तक याद रखा जाता है। वह चिंता का कारण बनता है। हम केवल उन्हीं आपदाओं का कष्ट नहीं भोगते जो हम पर आते हैं, बल्कि हम उनके लिए भी भयभीत होते हैं जिनके लिए हम कारण ढूंढ लेते हैं, जिनके बारे में हमारी बुद्धि कहती है कि यह कष्ट, यह दुख आने वाला है। अतः भविष्य की चिंता और भय भी दुख एवं सामान्य खुशी के अभिभाव, अभाव के कारण बनते रहते हैं। इसलिए वैसे लोग भी जिनकी अच्छी आय होती है उतने खुश नहीं रहते जितने उनके टेबल के टुकड़े को खाने वाले चूहे होते हैं। आनंद के अभाव का कारण कुछ दूसरा है। जानवर, संगीत, कविता, विज्ञान, फुटबॉल, बेसबॉल और शराब से आनंद नहीं पाते हैं। यह हमारी बुद्धि है जो हमारे लिए आनंद प्राप्ति के अनेकों दरवाजों खोलती है, जो जानवरों के सामने नहीं है। लेकिन यह लाभ मनुष्यों द्वारा बड़े उत्तरदायित्व के बोरियत के कीमत पर मिला है। अर्थात हमने बोरियत को लिया है और उसके बदले में हम लोग मनोरंजन करते हैं। रसेल आगे कहते हैं कि मानव की गरिमा ना तो संख्या से है और ना ही इनके विभिन्न प्रकार के आनंद से है। यह गरिमा उसे बुद्धि और नैतिकता से प्राप्त होती है। यह एक लाभ है या नहीं, संदेहास्पद हो सकती है, लेकिन किसी भी कीमत पर यह एक चीज है जो मानवों को पशुता से अलग करती है। जहाँ तक सभ्यता से मिले ज्ञान का प्रश्न है, समूह में मानव प्रजाति एक दूसरे से ज्यादा मित्रवत होते हैं, जिसका जानवरों की बहुत सी प्रजातियों में अभाव पाया जाता है, लेकिन समूह से बाहर के लोगों के प्रति वे जानवरों से ज्यादा हिंसात्मक होते हैं।
ऐसे कोई लक्षण दिखलाई तो नहीं देते, लेकिन शायद आने वाले समय में मानवों के इस दृष्टिकोण में परिवर्तन हो। इन सभी विभिन्न तथ्यों को दिमाग में रखना आवश्यक है कि जब इस बात पर विचार हो कि किन विचारों ने मानव को सर्वाधिक सहायता पहुँचाया है, जिन विचारों से हम जुड़े हैं, उन्हें दो वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला विचार है ज्ञान और दूसरा विचार है तकनीक, और दूसरी तरफ़ नैतिकता और राजनीति है। They learn domestication of animals. मनुष्य ने जानवरों को पालतू बनाना सीखा। They used animal in agriculture. उन्होंने जानवरों का प्रयोग कृषि में किया। They made sacrifice of children for good crops. उन्होंने बच्चों का भी बलिदान दिया ताकि अच्छी फ़सल प्राप्त हो सके। Later on they adopted scientific methods. बाद में उन्होंने वैज्ञानिक विधि को अपनाया। They invented the art of writing. उन्होंने लिखने की कला का विकास किया। First they wrote in form of pictures. प्रारंभ में उन्होंने तस्वीर के रूप में लिखना शुरू किया। Then they wrote in the form of syllable. उसके बाद उन्होंने शब्द खंड के रूप में लेखन प्रारंभ किया। At last they wrote in the form of alphabet. अंत में उन्होंने अल्फ़ाबेट या वर्णमाला के रूप में लिखना शुरू किया। The development was very slow so it took a long time. चूँकि यह विकास क्रमिक था, बहुत धीरे धीरे था, इसलिए इसमें एक लंबा समय लगा। रसेल के अनुसार भाषा की शुरुआत कब हुई यह ज्ञात नहीं है, लेकिन इतना तय है कि इसका विकास क्रमिक हुआ। इसके बगैर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक मानव द्वारा किए गए खोजों एवं आविष्कारों को पहुंचाना कठिन था। दूसरी चीज़ आग का उपयोग था। प्रारंभ में शायद इसका उपयोग जंगली जानवरों को भगाने के लिए किया जाता था। ऐसा लगता है कि किसी अवसर पर किसी बच्चे ने आग में मांस का टुकड़ा फेंक दिया। इसके लिए उसे डांटा गया होगा और जब उसे बाहर निकाला गया होगा तो वह बेहतर अवस्था में पाया गया होगा। इस तरह से खाना बनाने का लंबा इतिहास शुरू हुआ। जानवरों को पालतू बनाना, खासकर गाय और भेड़ों को, निश्चित ही जीवन को खुशहाल और सुरक्षित बनाया होगा। वे जातियाँ जो शेरों और घड़ियालों की पूजा करते थे, उनकी अकाल मृत्यु हुई होगी, लेकिन जिन्होंने गाय और भेड़ की पूजा की होगी, वे खुशहाल हुए होंगे। खेती का आविष्कार हुआ। मवेशी पालन से यह ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्य था। इसके द्वारा जो है, खूनी प्रथा को धर्म में परिवर्तित कर दिया गया अर्थात जो हम जानवरों का शिकार करते थे, वह बंद हुआ। अंत में रसेल कहते हैं कि प्रागैतिहासिक प्रागैतिहासिक काल के इतिहास के आविष्कार में सबसे अंतिम में था लेखन कला का आविष्कार। यह वास्तव में महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटना थी। बोलने के तरह ही लिखने का भी क्रमिक विकास हुआ। सबसे पहले चित्रों का संवाद संप्रेषण का साधन बनाया गया। चित्रों के माध्यम से संवाद संप्रेषण होने लगा। फिर चित्र से शब्दखंड बने, उसका लेखन शुरू हुआ और शब्दखंड से वर्णमाला अर्थात अक्षर तक की धीरे धीरे यात्रा पूरी हुई। इसमें एक लंबा समय लगा और आज हम मानव के रूप में सबसे उन्नत प्राणी के रूप में इस धरा पर हैं। Thank you, have a nice day.